नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे। आज फिर से मैं आप सभी के लिए क्लास नाइन्थ जियोग्राफी है ये सोशल साइंस का चैप्टर वन, जिसका नाम है भारत आकार और स्थिति। आज हम इसके सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और ये बिल्कुल न्यू सिलेबस के अनुसार वीडियो बनाया जा रहा है जो आपके एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण होगा। तो आइए शुरुआत करते हैं क्लास नाइन्थ जियोग्राफी अर्थात भूगोल चैप्टर वन, जिसका नाम है भारत आकार और स्थिति। सबसे पहले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारा कहता है विश्व मानचित्र पर भारत की स्थिति, जो पूरे विश्व का नक्शा है। क्योंकि जब भी हम किसी नक्शे के अंदर देखते हैं तो हमें अलग-अलग क्षेत्र, अलग-अलग देश, अलग-अलग राज्य, अलग-अलग भूभाग, पहाड़, नदी, झरना, ये सारी चीजें देखने को मिल जाता है। सबसे पहला पॉइंट हमारा कहता है विश्व मानचित्र पर भारत की स्थिति। जब भी हमें किसी देश के अंदर किसी भी भूभाग को देखना होता है तो आम इंसान नॉर्मली क्या करता है, मानचित्र के ऊपर उन चीजों को देखता है, नक्शा के ऊपर देखता है। कई बार आपने ग्लोब को देखा होगा, भारत के नक्शे को देखा होगा, जिसमें आपको भारत के अलग-अलग राज्य, राजधानी, नदी, झरना, तालाब, पहाड़, पहाड़ी क्षेत्र, ये सारी चीजें उसमें अक्सर आपको देखने को मिलता है। तो विश्व के मानचित्र पर अगर हम भारत की स्थिति देखें, क्योंकि भारत हमारा देश है, अगर हम पूरे विश्व के मानचित्र पे भारत की स्थिति को जानना चाहते हैं तो कैसे देखेंगे? तो सबसे पहला पॉइंट हमारा कहता है विश्व के मानचित्र पर भारत की स्थिति 8 डिग्री 4 है। मतलब ध्यान से समझिए कि अगर पूरे विश्व का नक्शा आपको दे दिया जाए तो उस पे आप भारत को कैसे ढूंढोगे। ये एक प्रकार का पैमाना है, मापने का तरीका है कि हम कैसे स्केल के माध्यम से नाप के भारत को उसके अंदर से फाइंड कर सकते हैं। उत्तरी अक्षांश से लेकर सैंतीस डिग्री सिक्स और उत्तरी अक्षांश के बीच तथा पश्चिमी में 68 डिग्री 7 और पूर्वी देशांतर से लेके 97 डिग्री 25 पूर्वी देशांतर के बीच में हमारा भारत स्थित है। आप अपने बुक में देखोगे तो आपके बुक के अंदर वो मानचित्र है, भारत का भी मानचित्र है और विश्व का भी मानचित्र है। इन आंकड़ों के हिसाब से जो मैंने आपको पहले बताया कि 8 डिग्री 4 और 37 डिग्री 6 और 68 डिग्री 7 और 97 डिग्री 25, इनके हिसाब से आप पूरे विश्व के मानचित्र पर अपने भारत को ढूंढ सकते हो। दूसरा पॉइंट हमारा कहता है इसका उत्तर में, मतलब भारत के उत्तर से दक्षिण तक विस्तार लगभग 3214 किलोमीटर का है। ध्यान से समझिएगा कि भारत के जो अंदर की दूरी की मैं बात कर रहा हूं वो दक्षिण से लेके उत्तर तक, या फिर कह सकते हैं उत्तर से लेके दक्षिण तक का जो चौड़ाई है या फिर लंबाई आप कह सकते हो वो 3214 किलोमीटर है, 3214 14 किलोमीटर, जबकि पूर्व से पश्चिम तक का जो विस्तार है वो 2933 किलोमीटर है। ये सारे पॉइंट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके एग्जाम के लिए। इस तरह इसे अक्षांशीय एवं देशांतर विस्तार में लगभग 30 डिग्री का अंतर देखा गया है। ये जब हम दक्षिण और उसके उत्तर से लेके और फिर हम इसके पश्चिम और पूर्व के बीच की दूरी को देखते हैं तो यहाँ पे हमें लगभग लगभग 30 डिग्री का डिफरेंस मिलता है बीच। थर्ड पॉइंट हमारा कहता है मुख्य भूभाग के दक्षिण पूर्व में अंडमान और निकोबार द्वीप समूह जो बंगाल की खाड़ी में तथा दक्षिण पश्चिम में लक्षद्वीप समूह समूह जो है वो अरब सागर में स्थित है। अगर हम भारत के मानचित्र के अंदर देखें तो इसका जो मुख्य भूभाग है, जो हमारा भारत का जमीन है, इसके दक्षिण पूर्व में, भारत के नक्शे के हिसाब से दक्षिण पूर्व में अंडमान निकोबार है, ये एक द्वीप समूह है। और वहीं पे अगर हम दूसरे तरफ पश्चिम की बात कर ले तो पश्चिम में आपको लक्षद्वीप द्वीप समूह देखने को मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है भारत का आकार। भारत के आकार के बारे में भी जानना जरूरी है। भारत का क्षेत्रफल 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। याद रखिएगा, भारत के क्षेत्रफल की अगर हम बात करें, पूरे भारत के स्थिति की बात करें, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, ऊंचाई नहीं लंबाई और चौड़ाई आप इसमें ले सकते हो, तो ये 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर है। और भारत जो है पूरे विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। आपको पता है कि भूभाग के मामले में अगर देखा जाए तो सबसे बड़ा देश जो है, जो नंबर वन पे आता है, वो हमारा रूस है। इस तरह से भारत जो है वो सातवें नंबर पे आता है भूभाग के मामले में। लेकिन अगर हम जनसंख्या के मामला में देखें तो जनसंख्या के मामला में नंबर वन पे चीन आता है और दूसरे नंबर पे हमारा भारत आता है। तो ये बातें आप याद रखिएगा। कर्क रेखा के बारे में भी जानना है, अक्सर एग्जाम में एक नंबर में कर्क रेखा पूछा जाता है। देखिए 2330 उत्तरी अक्षांश वृत्त देश के दो बराबर भागों में बांटा हुआ है। मतलब ये जो हमारे देश का नक्शा है, जो मानचित्र है, उसके बीचों बीच जो एक रेखा है 2330, जिसको जो जिसे हम उत्तरी अक्षांश वृत्त के नाम से भी जानते हैं, इसी रेखा को हम कर्क रेखा कहते हैं। जैसे कि कई बार आपने देखा होगा, किसी एक छोटे से ग्लोब को ले लीजिए और बीच से एक स्केल से उसे बराबर हिस्सा में काट दीजिए, तो क्या है कि वो दो बराबर भागों में कट जाता है। ऐसे ही हमारा जो भारत है, या हमारा भारत के नक्शे की बात ना करके हम अभी विश्व के मानचित्र की बात करें तो पूरा पृथ्वी जो है वो एक गोलानुमा ही तो है, उसको बीच भागों से जो कटा हुआ है वो कर्क रेखा में है। और भारत में भी ये आपको देखने को मिलेगा। अब मैं आपको बताता हूं कि भारत में ये कर्क रेखा गुजरती कहां से है। तो कर्क रेखा कहां से गुजरती है, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखिए, उन राज्यों के नाम मैं आपको बता देता हूं जहां से कर्क रेखा गुजरता है। तो पहले नंबर पे तो है गुजरात, गुजरात से कर्क रेखा गुजरता है। दूसरे नंबर पे है राजस्थान, यहां से भी कर्क रेखा गुजरता है। तीसरे नंबर पे है मध्य प्रदेश, यहां से भी कर्क रेखा गुजरता है। छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों से होकर ये जो बीच की रेखा है जिसे हम कर्क रेखा कहते हैं, ये गुजरती है।
नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है भारत के पड़ोसी देश। देखिए, हम भारत के पड़ोसी देश को जानने से पहले जान लेते हैं कि भारत के अंदर खुद कितना राज्य है, कितना केंद्र शासित प्रदेश है। तो भारत में टोटल अभी के समय में 28 राज्य हैं और 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं। और अपनी भूमि सीमा के साथ जो अब हमारे पड़ोसी देश हैं, जैसे बांग्लादेश है, चाइना है, पाकिस्तान है, इन सब के बारे में भी हमें पढ़ना है। पहले तो हम ये जान लेते हैं कि वो 28 राज्य है क्या। तो देखिए, त्रिपुरा है जिसकी राजधानी अगरतला है, उत्तर प्रदेश है जिसकी राजधानी लखनऊ है, पश्चिम बंगाल है जिसकी राजधानी कोलकाता है, अरुणाचल प्रदेश है जिसकी राजधानी ईटानगर है, गोवा है जिसकी राजधानी पणजी है, मिजोरम है जिसकी राजधानी आइजोल है, उत्तराखंड है जिसकी राजधानी देहरादून है, तेलंगाना है जिसका राजधानी हैदराबाद है। और तेलंगाना एक नए राज्य के रूप में बनकर उभरा है, ये भी बातें आपको याद रखना है। इसके अलावा जो रेस्ट हमारे बच गए हैं राज्यों के नाम, उनको भी देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश है, इसकी राजधानी अमरावती है। मध्य प्रदेश राज्य है जिसकी राजधानी भोपाल है। असम राज्य की राजधानी दिसपुर है और महाराष्ट्र का मुंबई है। बिहार का पटना है और मणिपुर का इम्फाल है। छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर है और मेघालय की राजधानी शिलोंग है। झारखंड की राजधानी रांची है और नागालैंड की राजधानी कोहिमा है। गुजरात की राजधानी गांधीनगर है। उड़ीसा की राजधानी भुवनेश्वर है। हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है और पंजाब की राजधानी भी चंडीगढ़ है। याद रखिएगा, हरियाणा और पंजाब दोनों की राजधानी जो है वो चंडीगढ़ ही है। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला है और राजस्थान की राजधानी जो है वो जयपुर है। कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु है और सिक्किम की राजधानी गैंगटॉक है। केरल की राजधानी तिरुवनंतपुरम है और तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई है। तो ये कुल आपको 28 राज्यों के नाम थे। अब हम भारत के केंद्र शासित प्रदेश के बारे में बता देते हैं। केंद्र शासित प्रदेश को पहले समझ लीजिए कि ये 28 राज्य के अलावा भी 9 ऐसे जगह हैं राज्य के रूप में जिसपे भारत में केंद्र सरकार के द्वारा शासन होता है, केंद्र सरकार के द्वारा वहां पे शासन पद्धति को चलाया जाता है। तो आइए जान लेते हैं भारत के वो 9 केंद्र शासित प्रदेश कौन से हैं। तो दिल्ली है, याद रखिएगा भारत की राजधानी भी दिल्ली है और दिल्ली जो है वो केंद्र शासित प्रदेश है और इसकी राजधानी भी दिल्ली है। दूसरे नंबर पे है अंडमान निकोबार, इसकी राजधानी जो है वो पोर्ट ब्लेयर है। चंडीगढ़ की राजधानी चंडीगढ़ ही है। दादर नगर हवेली सिलवासा है। लक्षद्वीप कवरत्ती है। पुडुचेरी जो है इसकी राजधानी पुडुचेरी ही है। दमन एवं दीव जो है इसकी राजधानी दमन है। लद्दाख ये भी केंद्र शासित प्रदेश है, इसकी राजधानी लेह है। जम्मू और कश्मीर जो है इसकी राजधानी श्रीनगर है। तो ये 9 केंद्र शासित प्रदेश थे और ये 28 कुल हमारे भारत के राज्यों और उनकी राजधानियों के नाम के बारे में था। अब हम भारत के पड़ोसी मुल्कों के बारे में जान लेते हैं कि हमारे भारत की जो भारत जो देश है उसके पड़ोसी में कौन-कौन से देश हैं। तो देखिए, भारत के उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान है और अफगानिस्तान है।
उत्तर में भारत के नेपाल है, चीन है और भूटान है। पूर्व में भारत के पूर्व दिशा में म्यांमार और बांग्लादेश है और दक्षिण में श्रीलंका और मालद्वीप है। भारत और श्रीलंका के बीच मतलब कि आप कह सकते हैं छोटा समुद्री रास्ता है, पाक जल संधि तथा मन्नार की खाड़ी है जो भारत से श्रीलंका को अलग करता है। मालद्वीप लक्षद्वीप समूह के दक्षिण में स्थित है। प्रायद्वीप भूमि का एक टुकड़ा है जो एक तरफ से भूमि से जुड़ा हुआ है और तीन तरफ से वो पानी से घिरा हुआ है। तो एक रास्ता जो है वो उसके अंदर जाने के लिए, लेकिन बाकी तीन रास्ते जो है वो पानी है, समुद्र के कारण वो ब्लॉक हो चुका है। तो ये हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट था पॉइंट था। आगे की स्लाइड में बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमारा कहता है हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति से भारत को लाभ, क्या-क्या लाभ प्राप्त होती है, क्या-क्या फायदे हैं भारत को हिंद महासागर में। तो सबसे पहला पॉइंट हमारा कहता है इसने ट्रांस हिंद महासागर मार्गों के कारण भारत को एक रणनीतिक लाभ दिया है। इससे जो रास्ता निकल के बाहर के मुल्कों में जाता है, बंदरगाहों से जो व्यापार का केंद्र बना है, ये भारत को कहीं ना कहीं फायदा पहुंचा रहा है, जो पश्चिम में यूरोप के देशों और पूर्व एशिया के देशों को जोड़ता है। तो ये पहला फायदा था। दूसरा हमारा फायदा है कि दक्कन प्रायद्वीप हिंद महासागर में फैला हुआ है, जो भारत को पश्चिमी तट से पश्चिम एशिया, अफ्रीका और यूरोप के साथ पूर्वी तट से दक्षिण पूर्व एशिया के साथ निकट संपर्क स्थापित करने में मदद करता है। क्या होता है कि ये हिंद महासागर के कारण जो हमारे पड़ोस के देश हैं या पड़ोस के बंदरगाह हैं, उनके पास आने और जाने या फिर किसी प्रकार के व्यापार करने में हमें सहूलियत प्राप्त होता है, हमें आसानी प्राप्त होता है। नंबर तीसरा हमारा कहता है विशाल तटरेखा और प्राकृतिक बंदरगाह ने अपने पड़ोसी और दूर के देशों के साथ व्यापार और वाणिज्य करने में भारत को लाभान्वित किया है। ये बातें मैं आपको पहले से बोलता आ रहा हूं कि हमारा जो प्राकृतिक बंदरगाह जो प्रकृति नहीं बनाया है, हमने नहीं बनाया, इसके कारण भी भारत कई अलग-अलग देशों के साथ व्यापार कर रहा है। वाणिज्य का भी मतलब व्यापार करना होता है। और आपको पता है जब भी कोई देश एक दूसरे देश के साथ व्यापार करता है, वाणिज्य करता है, तो इससे उस देश की आर्थिक स्थिति सही होती है, क्योंकि उसको पैसे का इनकम होता है। ऐसा ही लाभ भारत को भी प्राप्त हो रहा है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है इसने भारत को एशियाई महाद्वीप के बाकी हिस्सों की तुलना में एक अलग जलवायु दी है। एशिया के अंदर तो कई सारे देश है ना, क्योंकि एशिया जो है वो महादेश है, तो भारत के अलावा और भी कई सारे देश है, लेकिन और देशों की अपेक्षा भारत को ज्यादा फायदा मिला है, क्योंकि भारत में एक अलग अलग प्रकार की जलवायु को यह प्रदान करता है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित देशों का नाम। अब हम बात करेंगे उन देशों के बारे में जो भारतीय उपमहाद्वीप में सम्मिलित हैं, मतलब ऐसा जो हमारा जो समुद्र है उनके सटे हुए जो भी देश हमारे साथ बंदरगाहों के माध्यम से व्यापार करते हैं उनके बारे में जान लेते हैं।
भारतीय उपमहाद्वीप में उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान है, उत्तर में नेपाल है, भूटान है, पूर्व में, पूर्व की दिशा में बांग्लादेश है तथा मध्य में भारत खड़ा है, सम्मिलित है। तो ये हमारे सम्मिलित देशों का नाम है। अगर हम उपमहाद्वीप की बात करें तो सबसे पहले ये भी समझना जरूरी है कि उपमहाद्वीप होता क्या है। किसी महाद्वीप का एक बड़ा भाग जो भौगोलिक, सांस्कृतिक एवं आर्थिक दृष्टि से महाद्वीप के अन्य भागों से अलग पहचान रखता है तथा उसके भूभाग में एक रूपता हो, उपमहाद्वीप कहलाता है। अब समझिए उपमहाद्वीप होता क्या है। एक ऐसा जमीन का टुकड़ा और वहां की भौगोलिक स्थिति और सांस्कृतिक स्थिति और आर्थिक दृष्टि जो है वो अन्य क्षेत्रों से अलग होता है, लेकिन उनका जो अपना आर्थिक स्थिति होता है या सांस्कृतिक जो दशा होती है, भौगोलिक स्थिति होती है, उस पूरे क्षेत्र में एक समान ही होता है, उसमें कोई खंड या बंटवारा नहीं होता है, वो सबसे अलग पहचान रखते हैं। यही कहा गया है कि उनके भाग में एक रूपता होती है, एक जैसा होता है, तो वो क्या कहलाता है, उपमहाद्वीप कहलाता है। इस प्रकार से आपने देखा class 9 chapter 1, जिसका नाम था भारत आकार और स्थिति। Social Science Geography का वेरी वेरी इंपॉर्टेंट chapter है। आशा करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा। जानकारी पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार के एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा प्राप्त होता रहे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।